हेलो दोस्तों, आप सभी का welcome है P S CLASSES में। और P S CLASSES से मैं प्रशांत सर आप सभी से बात करने के लिए प्रेजेंट हुआ हूँ। और ये बात जो है आपके आने वाले टीजीटी 2021 के बारे में है और इसके साथ ही साथ सामाजिक विज्ञान 2016 का रिज़ल्ट कब आ सकता है इसके बारे में हम बातें करेंगे। और साथ ही साथ दोस्तों हम बात करेंगे कि जो आपकी प्राथमिक शिक्षक भर्ती है वो कब आ सकती है। इसके साथ ही साथ जूनियर शिक्षक भर्ती के बारे में भी हम बातें करेंगे। तो दोस्तों ये बात करते हैं, अब तक की जो सूचना मिली है यूपी टीजीटी पीजीटी 2021 की जो वैकेंसी है उसका जो मामला है तदर्थ शिक्षकों का, वो 2000 से पहले तक के जितने तदर्थ शिक्षक हैं उनको विनियमितीकरण कर दिया गया है। तो मान कर चलिए कि अभी जो विवाद है वो पूरा उसका जो है क्लियरेशन नहीं हो पाया है, विवाद पूरा ख़त्म नहीं हो पाया है, तो जो हमारा विज्ञापन आने वाला है उसमें और विलंब हो सकता है। भले ही यूपी टीजीटी पीजीटी जो शिक्षा सेवा चयन बोर्ड है वो कह रहा है कि हम विज्ञापन निकाल देंगे, तो अगर सब कुछ सही चलता है तो विज्ञापन आपका इसी फरवरी में आ जाएगा, अगर किसी प्रकार की अड़चन नहीं आती है। नहीं तो आप देख रहे हैं यूपी टीजीटी पीजीटी का जो विज्ञापन है आया, निरस्त हो गया और माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड जो है उधर बुन किया हुआ है और वो यही कह रहा है कि एनआईसी की वेबसाइट भी तैयार हो गई है, अब हम विज्ञापन जारी कर देंगे फरवरी में। लेकिन थोड़ा सा अड़चन ये आ रही है अभी ये कि शासन से हमें ये आ, अभी कंफर्मेशन नहीं मिल पाया है कि 2000 से जो अब तक के तदर्थ शिक्षक हैं उनके विषय में आ, किस प्रकार से डिसीज़न लिया जाए, क्योंकि डिसीज़न लिया तो गया है लेकिन वो डिसीज़न जो है तदर्थ शिक्षकों शिक्षक जो हैं 2000 से लेकर के और 2000 से लेकर के अब तक के जो तदर्थ शिक्षक हैं वो इस बात को मानने के लिए तैयार नहीं हैं और वो जो है सरकार तक अपनी आवाज़ को पहुंचा रहे हैं कि उन्हें भी विनियमितीकरण किया जाए। और इस चीज़ के लिए यही एक पेच जो है फंसा हुआ है दोस्तों। अगर इस पेच का कंक्लूजन जो है इसी महीने में निकल जाता है तो मान कर चलिए कि आपके आपका जो विज्ञापन है आ, हर हाल में इसी फरवरी माह में आ जाएगा, अगर ये अड़चन दूर हो जाती है तो। अगर ये अड़चन दूर नहीं होती है तो फिर जो है एक्सटेंड भी हो सकता है आपका विज्ञापन। तो सरकार तक जो है अपनी आवाज़ को पहुंचाना है दोस्तों, आप सभी एकजुट हो जाइए। और फिर लगता है कि एक ट्विटर अभियान चलाना पड़ेगा, क्योंकि ये जो तदर्थ शिक्षक हैं इनका मामला बड़े लंबे समय से चल रहा है। इनके कारण जो है यूपी टीजीटी पीजीटी का जो विज्ञापन है वो भी रुका हुआ है। तो इसके बारे में सरकार निर्णय तो ले रहे, ले रही है, लेकिन कंप्लीट निर्णय नहीं ले पा रही है। तो इसकी वजह से ये वैकेंसी जो है काफ़ी डिले हो रही है। तो दोस्तों ये आज की सूचना थी और जहाँ तक सूचना निकल करके आ रही है कि माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड के अधिकारी ये दावा कर रहे हैं कि हम जो विज्ञापन है इसी फरवरी माह के एंड से पहले हम जारी कर देंगे। लेकिन अगर सब कुछ सही रहा तो जहाँ तक ये भी सूचना मिल रही है जो तदर्थ शिक्षक 2000 से लेकर के अब तक हैं वो भी अपनी पहुँच बनाए हुए हैं। तो शासन प्रशासन स्तर पे जो है आ, मीटिंग दो स्तर की हो चुकी है और डिसीजन भी लिए जा रहे हैं। तो I hope that कि डिसीजन आ ही जाएगा, लगभग एक दो तीन चार दिन में कंफर्मेशन हो ही जाएगा और ईश्वर चाहेंगे तो आपकी जो विज्ञप्ति वो आ जाएगी। और दोस्तों इसी के साथ साथ अगर हम बात करें कि जूनियर जो है, जूनियर हाई स्कूल में जो विज्ञापन आया था उसके बारे में भी आज के तमाम समाचार पत्रों में खबरें छाई थी, जिसके बारे में आपसे मैंने सुबह में ही चर्चा की थी। और दोस्तों अगर हम बात करें तो जो सूचना ऑथेंटिक निकल करके आ रही है कि हो सकता है कि आपकी जो जूनियर शिक्षक की भर्ती है वो काफ़ी डिले हो जाए। क्यों? क्योंकि जैसे टीजीटी पीजीटी की का विज्ञापन आया उसमें उधड़ बून बना रहा, उसी प्रकार से देखिए इसी में कई प्रकार के मानक आ रहे हैं, उसमें परिवर्तन किया जा रहा है। तो अगर सब कुछ सही रहा और सरकार ने बहुत जल्दी कराने की कोशिश की तब तो हो जाएगा, नहीं तो उधड़ बेन बीन में जो है उधड़ उधड़ बेन में ये भी फंसी हुई है और उधड़ बीन में ये भी फंसी हुई है। देखते हैं कि कहीं टीजीटी की तरह ये भी जो है दो चार महीने के लिए कहीं रुक न जाए। लेकिन दोस्तों आई होप that कि विश्वास ये है कि आगे जो चुनावी वर्ष है इसलिए सरकार एक्शन शीघ्र अतिशीघ्र लेगी, तो आप घबराएं ना, अपनी तैयारी एकदम सुचारू रखें। और जहाँ तक जो विश्वसनीय सूत्र हैं वो भी बता रहे हैं कि अड़चन नहीं आना चाहिए और विज्ञापन आपका जो है मार्च में आ जाएगा। तो दोस्तों ये सारी बातें तो हो गई, लेकिन इन सबको आप अवॉइड करके करना क्या है कि मन से आप तैयारी करते रहें। जी दोस्तों, जैसा कि special classes for English TGT PGT और इसके साथ ही साथ जो है आपके जूनियर सुपर टेट की भी स्पेशल इंग्लिश लैंग्वेज की क्लासेस चल रही हैं लिटरेचर की, तो जिसको आप प्लेलिस्ट में जाकर डेमो देखें और शीघ्र अतिशीघ्र अपना एक प्रवेश लें, सुनिश्चित करें। क्योंकि आप जब तक एक विश्वसनीय संस्था से नहीं जुड़ते हैं, जब तक आप एक्सपीरियंस टीचर से नहीं जुड़ते हैं, जब तक एक बेहतरीन कंटेंट आपके पास नहीं होता है, तो कम समय में बेहतरीन परफॉर्मेंस आपका नहीं हो पाता है। जी दोस्तों, और इसके साथ एक चर्चा हम लोग ये कर लेते हैं कि जो हमारा सामाजिक विज्ञान 2016 का परिणाम है वो भी कल उसकी सुनवाई है कोर्ट में, और जहाँ तक सूचना निकल के आ रही है कि कल जो है मामला कंफर्मेशन की तरफ चला जाएगा, और जैसे ही कंफर्मेशन की तरफ जाएगा तो मानकर चलिए कि एनआईसी को आपका रिजल्ट भेज दिया गया हो, बन गया है, तुरंत आपका रिजल्ट क्या होगा, जारी हो जाएगा। इसके साथ ही साथ अगर हम हिंदी विषय की बात करें तो अभी हिंदी के विषय का जो रिजल्ट है उसमें कुछ डिले हो सकता है दोस्तों, क्योंकि अभी एनआईसी के पास भेजा नहीं गया है। और सबसे विलंब तो कला का जो रिजल्ट उसमें हो रहा है, क्योंकि उसमें एक याचिका लखनऊ पीठ में दायर है, तो जब तक वो याचिका पर कोई डिसीजन नहीं हो पाएगा तब तक आपका जो रिजल्ट है जारी नहीं होगा। और बता दें कि जो याचिका है वो काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड बन गई है, तो आसार ये लग रहे हैं कि अभी जो कला का रिजल्ट है इतना जल्दी नहीं आने वाला है। जी दोस्तों, तो आज की हमारी जो समीक्षा थी हमने ये समझा कि टीजीटी पीजीटी वैकेंसी कब तक आने के आसार हैं। इसके साथ ही साथ हमने जाना कि जूनियर वैकेंसी, और इसके बाद हम लोगों ने डिस्कशन किया, आपके तमाम जो है कॉल आ रहे हैं सर इस पर वीडियो बनाइए बताइए, तो इसीलिए मैंने इसको बनाया है दोस्तों। और जो आपकी सामाजिक विज्ञान का जो रिजल्ट है इसके बारे में भी बच्चे पूछ रहे थे कि सर बताइए कब तक आएगा, तो कल जो आपका है डिसीजन हो सकता है कि रिजर्व हो जाए, कल क्लियर हो जाएगा। और अगर हम प्राथमिक शिक्षक की बात करें, प्राथमिक शिक्षक वैकेंसी की, तो वो वैकेंसी जो है उसके बारे में अनुमान यही लगाया जा रहा है कि जब तक ये उनहत्तर हज़ार की वैकेंसी कंप्लीट नहीं होगी, जैसा कि जो शिक्षा मंत्री जी हैं उनका बयान बच्चे जब लिए तो उन्होंने यही कहा कि अभी एक भर्ती चल रही है, इसके बाद जब ये कंप्लीट हो जाएगी तो दूसरा विज्ञापन हम लोग जारी करेंगे। तो मान कर चलिए कि जो ये विज्ञापन आपको देखने को मिल सकता है ये लगभग मई के बाद ही मिलेगा, क्योंकि जब तक यूपी टेट होगा नहीं तब तक जो है आपका विज्ञापन आएगा नहीं। जी दोस्तों, तो ये थी आज हम लोगों की चर्चा और आपके जवाब थे, हमारे सवाल थे। दोस्तों सब मिला करके कंक्लूज़न यही निकल रहा है कि ये चुनावी वर्ष है और देखिए सरकार क्या कर रही है, और ये मान कर चलिए कि हर हाल में हमें अलर्ट रहना है। सरकार किसी भी समय विज्ञापन जारी भी कर सकती है, क्योंकि भाई डिसीजन तुरंत लिए जा सकते हैं। तो आप अपनी तैयारी में लगे रहें और P S CLASSES आप सभी के साथ है। अगर आपने अब तक हमारे डेमो क्लास नहीं देखे हैं तो जा कर के इंग्लिश स्पेशल का भी डेमो क्लास देख सकते हैं, उसके साथ ही साथ हिंदी के भी ट्रिक की उसमें सॉन्ग दिए जा रहे हैं उसको देख लीजिए। तो दोस्तों आज तक की ये बात यही रही और यहीं एंड करते हैं वीडियो। That's all for.